तो दोस्तों Aptos की trading स्टार्ट हो चुकी है। Aptos फिलहाल आप देख सकते हैं Twitter पर भी ट्रेंड कर रहा है और जिस तरीके से कल के वीडियो में Aptos के प्राइस मैंने प्रेडिक्ट किए थे, बिल्कुल उन्हीं प्राइस रेंजेस में Aptos ने अभी तक ट्रेड किया है। Aptos का जो हाईएस्ट प्राइस आप देख सकते हैं यहाँ पे 66.8 डॉलर्स, इनफैक्ट 72 डॉलर्स तक गया था और अभी का अगर आप प्राइस देखेंगे तो 8.11 डॉलर्स चल रहा है प्राइस, जैसा कि हमने रेंज प्रेडिक्ट करी थी। अब Aptos में एक चीज़ पर आपको और ध्यान देना है कि जो स्टेकिंग रिवॉर्ड्स हैं वो ऑलमोस्ट तीन हफ्ते बाद अभी यहाँ पे आके अनलॉक होंगे। जैसा कि यहाँ पे मेंशन्ड है कि जो प्रो रेटा बेसिस पे staking reward seven percent per year के हिसाब से मिल रहे हैं वो हर थर्टी डेज बाद जाके अनलॉक होंगे। तो अभी जो आपको प्राइस लेवल्स दिख रहे हैं डेफिनेटली धीरे धीरे करके इंक्रीज करके टेन डॉलर्स के आसपास तक पहुंच सकता है, बट अगले तीन हफ्ते बाद इसके डंप होने के चांसेस हैं जब यहाँ पे स्टेकिंग रिवॉर्ड्स अनलॉक होंगे। काफ़ी सारे लोगों को एयर ड्रॉप में भी Aptos कॉइन्स मिले हैं तो वो भी डंप अभी चल रहा है, बट जैसे वो डंप ख़त्म होगा तो Aptos का प्राइस धीरे धीरे फिर से बढ़ना शुरू होगा, बट अल्टीमेटली तीन हफ्ते बाद ये प्राइस फिर से मेरे हिसाब से डाउन ट्रेंड में जाना चाहिए। बट एनीवेज आज का जो फोकस है वीडियो का है वो है Aptos ecosystem के 10 ऐसे प्रोजेक्ट्स जिन पर आपको नज़र रखनी चाहिए, जिनका टेस्टनेट आप यूज़ कर सकते हैं। इनफैक्ट कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो मेन नेट पर भी लाइव हो चुके हैं। Aptos ecosystem में काफ़ी हैवी डेवलपमेंट ऑलरेडी चल रही है। बहुत सारे प्रोजेक्ट जैसे मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि लाइव हो चुके हैं या लाइव होने वाले हैं। बेटर है कि अगर आप अभी से इनमें स्टार्ट लें, इनके टेस्टनेट्स के साथ प्ले अराउंड करें, तो चांसेस हैं कि अगर ये एयर ड्रॉप में मिलते हैं आपको इनके टोकन्स इन प्रोजेक्ट्स के फ्यूचर में, तो आप उसके एलिजिबल होंगे। अब इन 10 प्रोजेक्ट्स के अलावा और भी काफ़ी प्रोजेक्ट्स हैं जो अभी डेवलपमेंट फेज़ में है, वो मैं इस वीडियो में कवर नहीं करूंगा। जैसे जैसे वो धीरे धीरे करके लाइव होंगे मैं और फ्यूचर वीडियोस बनाऊंगा, बट फिलहाल इस 10 की लिस्ट से आप स्टार्ट कर सकते हैं। सबसे पहला प्रोजेक्ट है martian wallet. काफ़ी पॉपुलर वॉलेट है, in fact one of the most popular wallets on Aptos blockchain right now. यहाँ पे इनके टेस्टनेट में अभी आप आके martian NFT क्लेम कर सकते हैं। अगर आप martian wallet की वेबसाइट पे जाते हैं, सारे लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। वहाँ पे जाके वॉलेट इंस्टॉल करेंगे और इधर आके आप इस पेज पे मिंट martian NFT करेंगे तो आपके वॉलेट में यहाँ पर एक NFT आ जाएगा। जैसे आप यहाँ पे अगर देखेंगे मेरे वॉलेट में, तो यहाँ पे टेस्टनेट में आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे एक martian NFT मिंटेड है। इसके अलावा यहाँ पे आपको एक और NFT दिख रहा होगा, ये है game of bitcoins dot A P T. ये बेसिकली Aptos नेमिंग सर्विस है। यहाँ पे आप अगर aptosnames पे जाएंगे, अपने वॉलेट को यहाँ पे टेस्टनेट से अगर आप मूव करेंगे मेन नेट पे, तो आप इस वेबसाइट को एक्सेस कर पाएंगे। मैंने टेस्टनेट पे इनका एक नेम जो है वो मिंट किया था, यहाँ पे हमने मेन नेट पे कनेक्ट कर लिया है, एक बार फिर से इसको रिफ्रेश करते हैं। तो इधर आप देखेंगे कि ये मेन नेट से कनेक्टेड है। यहाँ पे आप बिल्कुल इथेरियम नेमिंग सर्विस की तरह कोई भी डोमेन नेम जो है आके बुक कर सकते हैं। उसके लिए आपकी फ़ी लगेगी यहाँ पे। जैसे मान लीजिए मुझे गेम ऑफ बिटकॉइंस चाहिए तो गेम ऑफ बिटकॉइंस मैं यहाँ पे आके टाइप करूँगा। इधर आप सर्च करेंगे तो एक साल का रजिस्ट्रेशन यहाँ पे फाइव ए पी टी है। तो इस हिसाब से अगर आप चाहें तो डोमेन नेम्स आके Aptos में रजिस्टर कर सकते हैं। फ्यूचर में बिल्कुल इथेरियम नेमिंग सर्विस की तरह जिस हिसाब से वॉलेट आईडीज़ हैं बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे ये वर्क कर सकता है। तो ये तो हो गया दूसरा प्रोजेक्ट। तीसरा प्रोजेक्ट जो है वो है टोपैज। ये बेसिकली एनएफटी मार्केट प्लेस है। अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे मेन नेट पे ये लाइव है और काफ़ी सारी एनएफटी कलेक्शंस जो हैं वो ऑलरेडी यहाँ पे लाइव हो चुकी हैं। एक्सप्लोर में अगर आप जाके देखेंगे तो यहाँ पे trading भी स्टार्ट हो चुकी है। फिलहाल crypto पंक्स की तरह ही यहाँ पे Aptos पंक्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा वॉल्यूम जो है जनरेट कर रहा है। इनफैक्ट यहाँ पे आपको Aptosnames भी मिल जाएंगे। अगर आप नेम्स, जैसे मैंने आपको दिखाया पिछले प्रोजेक्ट में, नेम अगर आप आके बुक करते हैं तो यहाँ पे आके उसको ट्रेड भी कर सकते हैं। बट डेफिनेटली इसमें से काफ़ी सारे ऐसे स्कैम प्रोजेक्ट्स भी होंगे, तो हर कोई यहाँ पे मिंट करने की ज़रूरत नहीं है, बट अपनी ड्यू डिलीजेंस आपको खुद करनी पड़ेगी। फोर्थ प्रोजेक्ट है यहाँ पर liquid swap. Liquid swap basically एक स्वैपिंग सर्विस है, बेसिकली एक डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज है। यहाँ पे आके आप पूल्स क्रिएट कर सकते हैं, पूल्स में लिक्विडिटी प्रोवाइड कर सकते हैं और वहाँ पे एपीआर जो है वो अर्न कर सकते हैं। फिलहाल अभी ये टेस्टनेट में है, इसको अपना वॉलेट कनेक्ट करके आप फॉसेट में जाके यहाँ पे टोकन्स रिक्वेस्ट कर सकते हैं और इसके लिए जो भी आपके पास कॉइन्स फॉसेट्स आएंगे बस आपको यहाँ पे आके इसको सेलेक्ट करना है और स्वैप करना है, लिक्विडिटी ऐड करनी है। ये सब कुछ आप टेस्टनेट में करेंगे ताकि अगर फ्यूचर में कोई एयर ड्रॉप मिलती है तो आप उसके एलिजिबल हों। जो फिफ्थ प्रोजेक्ट है यहाँ पर वो है ditto finance. ये फ़िलहाल अभी यहाँ पे स्टेकिंग प्रोवाइड कर रहे हैं Aptos की, तो अगर आपके पास टोकन्स हैं Aptos के तो यहाँ पे आके आप अभी इनको स्टेक कर सकते हैं। ये सेवन परसेंट स्टेकिंग अभी प्रोवाइड कर रहे हैं। अब जितने भी प्रोजेक्ट्स हैं इनमें मेन नेट के साथ प्ले करने से पहले अपनी रिसर्च आप खुद करिए, क्योंकि यहाँ पे सिक्योरिटी कंसर्न्स हो सकते हैं। बिल्कुल नए फ्रेश प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पर, तो कॉन्ट्रैक्ट्स वगैरह हैक होने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा हैं और कितना अच्छा ये फ्यूचर में परफॉर्म करेंगे उसकी भी कोई गारंटी नहीं है। बट डेफिनेटली ये इनिशियल सेट ऑफ प्रोजेक्ट्स हैं जो Aptos पे अभी लॉन्च हुए हैं या बहुत जल्द लॉन्च होने वाले हैं। सिक्स्थ प्रोजेक्ट भी यहाँ पे डीफाई स्पेस में है, एरीज मार्केट। यहाँ पे आप lending कर सकते हैं, स्वैप कर सकते हैं, trading कर सकते हैं। अगेन यहाँ पे ये डेवनेट मोड में चल रहा है, तो ये आप यहाँ पे आके टोकन्स रिक्वेस्ट कर सकते हैं, फॉसेट से प्ले अराउंड कर सकते हैं, कुछ ना कुछ यहाँ पे ट्रांजैक्शंस करिए, डिपॉजिट करिए, विड्रॉ करिए, स्वैप कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, लेवरेज trading यहाँ पे कर सकते हैं। सब कुछ आके टेस्ट करिए तो हो सकता है आपकी फ्यूचर में इसकी एयर ड्रॉप की एलिजिबिलिटी बन जाए। सेवन्थ प्रोजेक्ट एनएफटी स्पेस में है, यहाँ पे वेव थ्री। यहाँ पे बेसिकली आपको टेस्टनेट से कनेक्ट करना है और बस आके अपना कोई एनएफटी यहाँ पे लॉन्च करने की कोशिश करनी है, कुछ कलेक्शन क्रिएट करनी है। फिलहाल अभी सिर्फ यही स्टेप्स हैं यहाँ पर, बट डेफिनेटली ये भी एक Aptos पर एनएफटी स्पेस में ग्रो कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे काफ़ी easy to use NFT tools provide करेंगे ताकि लोग अपने यहाँ पे कलेक्शंस बना सकें और कलेक्ट कर सकें। एट्थ प्रोजेक्ट आता है यहाँ पे मोबियस मार्केट। अगेन यहाँ पे ये भी एक डीफाई बेस्ड प्रोजेक्ट्स है, सप्लाई मार्केट है, बोरो मार्केट्स हैं। फिलहाल ये भी टेस्ट नेट में ही है, अपना वॉलेट टेस्ट नेट से कनेक्ट करके आप यहाँ पे डिपॉजिट कर सकते हैं, विड्रॉ कर सकते हैं। कुछ एक्शंस यहाँ पे कंप्लीट करिए दोनों साइड पे, सप्लाई पे, बोरो पे। टेस्ट नेट ट्राई करने के लिए जो नाइन्थ प्रोजेक्ट है वो है मोहितो मार्केट्स। ये बेसिकली स्पोर्ट्स बेटिंग स्पेस में है, इनफैक्ट बेटिंग स्पेस में है। यहाँ पे इनका एक रेट्रोएक्टिव एयर ड्रॉप कॉम्पिटिशन चल रहा है। यहाँ पे आप टेस्टनेट में इनके एयर ड्रॉप रिक्वेस्ट कर सकते हैं ten thousand M U S D की। उसके बाद आके आप यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों पे बेट्स लगा सकते हैं। दिसंबर तक इनके टेस्टनेट में कॉम्पिटिशन्स चलेंगे। आपको यहाँ पे कुछ रियल मनी इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है, सब कुछ यहाँ पे टेस्टनेट में है और डिपेंडिंग ऑन आप कैसे परफॉर्म करते हैं, टेस्टनेट में कितना पार्टिसिपेट करते हैं, उसके हिसाब से आपको इनके टोकन्स की ड्रॉप दिसंबर के बाद मिल जाएगी। इसके बाद जो टेंथ और फाइनल प्रोडक्ट है वो है यहाँ पर aptin. Aptin भी डीफाई स्पेस में ही है। यहाँ पर आप, आप स्टेक कर सकते हैं, मार्केट्स हैं यहाँ पर जहाँ पे अगेन lending और बोरोइंग का कंसेप्ट है। उसके बाद यहाँ पे गवर्नेंस भी है, तो जो डेफिनेटली गवर्नेंस अगर आ रही है तो यहाँ पे aptin finance के फ्यूचर में टोकन्स ड्रॉप होंगे। तो aptin finance को आगे एक्सप्लोर करिए। अगेन यहाँ पे फॉसेट है, यहाँ पे आप टोकन्स रिक्वेस्ट करिए। इस जो भी इनकी सर्विसेज हैं यहाँ पे इनके साथ अभी आके प्ले अराउंड करिए। तो ये थे दस ऐसे Aptos के प्रोजेक्ट्स जिनको यहाँ पे अभी फ़िलहाल फर्स्ट मूवर एडवांटेज है। काफ़ी कुछ इनमें डेवलप हो चुका है, कुछ टेस्ट नेट पे, डेवनेट पे चल रहे हैं, कुछ तो मेन नेट पे भी लाइव हो चुके हैं। तो डेफिनेटली इन सबको एक्सप्लोर करके आप होप कर सकते हैं कि फ्यूचर में ये प्रोजेक्ट्स कुछ ना कुछ आपको अच्छा रिटर्न देंगे in terms of airdrops. इनके अलावा कुछ और भी इंटरेस्टिंग प्रोजेक्ट्स हैं जिनकी अभी वेबसाइट भी लाइव नहीं हुई है, बट डेफिनेटली मैं उनको ट्रैक कर रहा हूँ, तो वो भी मैं फ्यूचर वीडियोज़ में कवर करूँगा। तो दोस्तों ये था मेरा आज का वीडियो, उम्मीद करता हूँ ये आपको पसंद आया होगा। वीडियो को जरूर लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलता हूँ मैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए have a safe investment.